Students, हम बात करेंगे graph of y is equal to cotangent x from negative 360 degree to 180 degree, ठीक है। मतलब कि कोटेंजेंट फंक्शन एक हमारे पास पीरियोडिक फंक्शन है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, जिसकी के रेशियो जो है वो हमने देखा था कि ये हमारे पास होती है जी base side divided by perpendicular side, या फिर हम इसे कह सकते हैं कि कोटेंजेंट जो फंक्शन है अगर थीटा एंगल्स के हवाले से देखा जाए तो ये इक्वल होता है cosine theta divided by sine theta के। और फिर इसकी डोमेन और रेंज के हवाले से हमने इससे पिछले लेक्चर में स्टडी किया कि डोमेन जो होती है कोटेंजेंट फंक्शन की वो तमाम रियल नंबर्स पर डिफाइंड होती है, एक्सेप्ट वो नंबर वो एंगल्स जो कि पाई के मल्टीपल होते हैं, जैसे कि जीरो डिग्री हो गया, 180, माइनस 180, माइनस 360, प्लस 360, इस तरह के सारे वो एंगल्स हम नहीं पुट करते हैं, ठीक है। क्योंकि जैसे हम जानते हैं एक फंक्शन एक प्रोसेस का नाम होता है, एक मशीन है, जैसे हमारी हमारी बॉडी एक मशीन है, तो अब इसमें एक प्रोसेस होता है और हम इसमें जब इनपुट में फूड इन करते हैं तो हमें आउटपुट में एनर्जी मिलती है, ठीक है। अब जो आउटपुट है वो इनपुट पर डिपेंड करती है, और दूसरी बात यह कि इनपुट में हम कभी भी ऐसी चीज़ नहीं इन करते जो कि हमारी बॉडी को डिस्ट्रॉय कर दे, डैमेज कर दे, ठीक है। तो इसी तरह एक फंक्शन है, उसमें भी इनपुट जो डोमेन है जो कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो हम नहीं लिखते कि उससे रेंज ना मिले। तो हमने देखा था कि डोमेन में हम वो एंगल्स नहीं लिखेंगे जिसपे कि रेंज अनडिफाइंड हो रही, तो फिर वो एंगल्स निकाल दिए जाते हैं जो कि उस फंक्शन को अनडिफाइंड कर रहे हो। तो इसी तरह जब रेंज हमने देखी कोटेंजेंट फंक्शन की जो कि रेशो थी, हमने स्टडी किया था साइन कोसाइन फंक्शन और साइन फंक्शन की, तो हमने देखा था इसमें हमें सारे ही रियल नंबर्स मिल रहे हैं, मतलब नेगेटिव हों या पॉजिटिव हों। तो इस तरीके से फिर वो जो रेंज बनी वो तमाम रियल नंबर्स बने, ठीक है। इसका मतलब कि हमें जो आंसर मिलेगा, एंगल कोई भी पुट कर लो सिवाय पाई के मल्टीपल्स इवन या ऑड, आपको तमाम रियल नंबर्स में जवाब में मिल रहे हैं, ठीक है। एक तो हमें यहाँ से बात पता चली। अब हम ग्राफिकली भी इस बात को स्टडी कर सकते हैं कि ये रेंज हमें नजर आ रही है। अब देखें माइनस इन्फिनिटी तो बेसिकली या पॉजिटिव इन्फिनिटी होना, ये तो ऐसा है कि आपका ये एक अनडिफाइंड नंबर है, ठीक है, जब जो कि डिफाइंड ही नहीं है, वो नंबर ही नहीं है, तो फिर हम इसको नंबर नहीं कह सकते, ठीक है। इसकी कोई एग्जिस्टेंस नहीं है कि मैं कहूँ यहाँ पे आके पॉजिटिव इन्फिनिटी होता है या वहाँ पे जाके पॉजिटिव इन्फिनिटी, ठीक है। इस, ये तो एक कॉन्सेप्ट है कि बस हम कहते हैं कि बहुत मतलब एक, एक ऐसा नंबर, एक नंबर भी नहीं है, इन्फिनिटी कुछ भी नहीं है, एक अनडिफाइंड है, ठीक है, एक सिंबल हम यूज कर लेते हैं। देखिए ये हमारे पास वाई एक्सिस है जो कि हमारा वाई फंक्शन जो है कोटेंजेंट फंक्शन है जो कि रेसिप्रोकल है टेंजेंट फंक्शन का। अभी मैं आपको जब कोटेंजेंट फंक्शन का ग्राफ बनाऊंगा तो आप खुद से भी टेंजेंट फंक्शन के ग्राफ से भी इसको रिजेंबल कीजिएगा, और मैं भी कोशिश करूंगा कि अगर मुझे टाइम मिला तो मैं इससे जो है वो टेंजेंट फंक्शन के ग्राफ से मिला के कंपैरिजन करके बताऊं कि कितना फ़र्क है इन दोनों में, दूसरे के रेसिप्रोकल्स हैं ये, ठीक है। इन दोनों का अगर आप मल्टीप्लाई करें टेंजेंट को टेंजेंट को तो आपका आंसर वन आता है, ठीक है जी।
अब देखें हमारा जो एक सर्कल, ऐसा सर्कल जिसका रेडियस हम वन रखें, इसे हम कहते हैं यूनिट सर्कल, और इस पर मैंने कोई एक पॉइंट लिया है, पी एक जनरल पॉइंट है जिसके एक्स और वाई कोऑर्डिनेट हम कैसे फाइंड कर सकते हैं कि इस पी पॉइंट से हम एक परपेंडिकुलर थ्रो करें एक्स एक्सिस पे, तो वो पॉइंट जहां पर ये हिट करेगा वो एम है, ओरिजिन से एम तक जो डिस्टेंस हमने रखा है जो कि सेंटर ऑफ द सर्कल भी है, ये है एक्स, तो एक्स इसका एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा पॉइंट का, और फिर ये जो एम से पी डिस्टेंस है ये वाई है जो कि पैरेलल टू वाई एक्सिस है, ये वाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा इसका। फिर हमने एक बात और स्टडी की थी कि साइन जो हमारे पास रेशियो होती है और कोसाइन साइन होती है जी परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज साइड की रेशियो, और इस केस में अपोजिट साइड या परपेंडिकुलर साइड थीटा के है वो वाई है, तो y divided by one y आ जाएगा, और इसी तरह एडजेसेंट साइड या बेस बेस साइड जो x x divided by one x आ जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास यहाँ से हमें एक बात तो ये पता चल रही थी कि जहाँ पे एक्स पॉजिटिव है वहाँ पर समझो कि कॉस पॉजिटिव है, और अगर जहाँ पे एक्स नेगेटिव है वहाँ यहाँ पे सॉरी वाई पॉजिटिव है या नेगेटिव है वहाँ पे समझ लें कि साइन पॉजिटिव या नेगेटिव है, तो एक रिलेशन मिल गया था। और इसी तरीके से कोटेंजेंट को भी हमने देखा कि कॉस ओवर साइन के इक्वल है, ठीक है। तो जहां पे जाके साइन जीरो वैल्यू देगा वहां पर ये हमारा कोटेंजेंट फंक्शन अनडिफाइंड हो जाता है। अब इस सर्कल से हम इस ग्राफ को प्लॉट करने जा रहे हैं। देखें हमें ये पता है कि हमारा जो कोटेंजेंट फंक्शन है इसकी वैल्यू इसकी वैल्यू जो है वो वन या इसकी वैल्यू जो है हमारे पास जो भी आ रही है, मतलब देखें अगर साइन वन कहाँ पर होता है, चले हम ये देख लेते हैं, साइन वन नाइन्टी पे होता है, ठीक है। नाइन्टी पे अगर हम देखें तो हमारा जो कोटेंजेंट फंक्शन है वो क्या आंसर देगा, कॉस नाइन्टी जीरो होता है, ठीक है, कॉस नाइन्टी जीरो होता है और साइन नाइन्टी होता है वन, तो हमारा आंसर आएगा जीरो, ठीक है। जबकि अगर कोटेंजेंट जीरो डिग्री की बात की जाए, वो तो मैंने अभी बताया कि अनडिफाइंड होता है कि जीरो पे जो है हमारा कॉस फंक्शन तो वन होगा लेकिन साइन फंक्शन जीरो हो जाएगा तो अनडिफाइंड हो जाएगा। इसका तब हम जीरो पर जीरो डिग्री के ऊपर तो ये अनडिफाइंड हो रहा है। इस, इसका मतलब कि अगर हम इतनी सी वेरिएशन लें, इस इस ग्राफ को हम इस हाफ में स्टडी करें कि जीरो से जब हमारा एंगल पाई बाय टू की तरफ जा रहा है या पाई बाय टू से जीरो की तरफ आ रहे हैं हम, ठीक है, तो हमारी जो वैल्यूज हैं, देखें साइन फंक्शन जो है हमारा साइन फंक्शन वो डिक्रीज कर रहा है, मतलब हमारा डिनोमिनेटर डिक्रीज कर रहा है, ठीक है, और हमारा न्यूमरेटर जो है वो इंक्रीज कर रहा है, लेकिन वो वन तक ही आ रहा है। तो जब आप किसी नंबर को जितने छोटे नंबर से डिवाइड करोगे, ठीक है, आपका आंसर उतना बड़ा नंबर आएगा। इसका मतलब कि जैसे जैसे मैं जीरो से नाइन्टी पे आकर इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, देखें नाइन्टी पे आकर हमने देखा कि y है, अगर हमारा फंक्शन कोटेंजेंट फंक्शन y के इक्वल है या z के इक्वल है, चलें z के इक्वल लिख लेते हैं इसे, अगर ये z के इक्वल है तो हमारे पास जीरो डिग्री पर इसकी वैल्यू जो है वो बनती है, बल्कि 90 पे जो इसकी वैल्यू बनती है कॉस नाइन्टी जीरो होता है और साइन नाइन्टी वन, तो ये जीरो आती है। इसका मतलब 90 पे तो हम इसको जीरो लिख सकते हैं। यहाँ पर एक 90 पर हम एक पॉइंट ले लेंगे जो कि 90 पर हम इस तरह से ले लेंगे पॉइंट। चलें इसको मैं रेड कलर में शो कर देता हूँ, ठीक है। ये जीरो आ रही है वैल्यू, इसका ऑर्डर पेयर बन गया। अब जैसे जैसे हम एंगल जीरो की तरफ जा रहे हैं ये इंक्रीज कर रहा है, मतलब हमारा ग्राफ जो है वो जीरो से 90 की तरफ जब हम जा रहे होंगे तो वो क्या करेगा जी, 90 से मतलब जीरो की तरफ जा रहे होंगे तो वो, अ, वाई एक्सिस को टच करने की कोशिश करेगा, लेकिन टच नहीं करेगा। ये इसके लिए एक एसिम्प्टोट होगा। एसिम्प्टोट एक ऐसी लाइन होती है जो कि ग्राफ को इन्फिनिटी भी जाकर उनके दरमियान जो डिस्टेंस होता है वो जीरो हो जाता है। मतलब इन्फिनिटी चूंकि एग्जिस्ट नहीं करती, हम इन्फिनिटी को बता नहीं पाते कि इन्फिनिटी कहाँ पर, तो हम यूं कहेंगे कि ये मतलब इसको टच नहीं करेगी लाइन, ठीक है, और कहीं इन्फिनिटी पे जाकर ये आपस में टच करेंगे जहाँ पे इनका जो डिस्टेंस है वो जीरो हो जाएगा, जो कि हमें हम नॉर्मली नहीं बता सकते क्योंकि इन्फिनिटी डिफाइंड ही नहीं है कि मैं कहूँ यहाँ पे इन्फिनिटी आ गया, ठीक है। इसलिए हम इधर भी एरो शो कर देंगे कि हमारा ग्राफ इसी तरह चलता जा रहा है जो कि इस लाइन के साथ साथ है। तो ये तो जीरो से 90 के हाफ में हमने देखा। अब जब हम 90 से पाई की तरफ जाते हैं, ठीक है, मतलब ज़्यादा रोटेशन करते हैं और 90 से अब आगे निकलते हैं, तो हमने देखा कि जो हमारे कॉस फंक्शन है, मतलब x stand for cos और y stand for sine, ठीक है, ये हमारा y है और ये हमारा, ये भी हमारा y है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि जो, जो कि हमारा डिवाइजर जो है वो साइन थीटा है, साइन की वैल्यू जो है वो वन से जीरो की तरफ मतलब डिक्रीज ही हो रही है। जितना मैंने कहा था जब डिक्रीज होगी तो आपका आंसर, मतलब आपका आंसर जो है जो डिवाइजर के छोटे से छोटे होने से आपका जो आंसर है वो बड़े से बड़े की तरफ जाएगा, ठीक है। तो ये वैल्यू। फिर दूसरी वैल्यू ये कि आपका जो कॉस फंक्शन है वो जीरो से वन को अप्रोच, माइनस वन को अप्रोच कर रहा है, मतलब कि जीरो से जब हम माइनस वन की तरफ जा रहे होंगे तो हमारे यहाँ जो भी नंबर आएगा, चाहे वो बहुत बड़ा नंबर हो, उसका नेगेटिव साइन आ रहा होगा। इसका मतलब कि हमारे जो डिवाइजर है वो नेगेटिव में आ रहा है, इसके नेगेटिव साइन होने की वजह से आंसर में, रिजल्ट में एक बड़ा नंबर आएगा, लेकिन उसका नेगेटिव साइन होगा, तो हम जो डाउन द वाई एक्सिस हम मूव करना शुरू कर देंगे। इसका मतलब 90 से अगर हम पाई के हिसाब से बात करें तो पाई पर तो चूंकि फंक्शन डिफाइंड हो जाता है, तो यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा जो पैरेलल टू वाई एक्सिस है इस तरह से, ठीक है, और ये एक एसिम्प्टोट बन जाएगी इसी तरह से कि हमारा कर्व इसको कहीं इन्फिनिटी पे जाकर इनके दरमियान जो डिस्टेंस है वो जीरो होगा, और इस तरह से मैं इसको इधर शो कर दूंगा कि ये इस तरह से इसके साथ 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 ये चल रहा है हमारा ग्राफ। तो ये तो हमने देखा जीरो से पाई के हाफ में, और अगर हम जीरो से माइनस पाई के हवाले से देखें तो जब हम क्लॉक वाइज मूव कर रहे होंगे तो हमारा एंगल नेगेटिव में होता है, ठीक है, और इसमें भी आप देख सकते हैं कि ये एक्स है हमारा जो कि डिक्रीज करेगा, ठीक है, एक्स डिक्रीज करेगा, और जो हमारा वाई है वो जीरो से माइनस वन को अप्रोच कर रहा है। मतलब अगेन वही बात कि हमारी जो वैल्यू है वो अगर मैं कॉस या टेंजेंट, टेंजेंट जीरो के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, या और टेंजेंट 90 के हवाले से बात, माइनस नाइन्टी के हवाले से बात कर रहा हूँ, तो, तो हमारे पास जो कॉस ओवर साइन रेशियो होती है, तो कॉस जीरो की वैल्यू वन है और जो साइन ज़ीरो की वैल्यू तो वन ओवर ज़ीरो अनडिफाइंड हो रहा है, ठीक है। मतलब कि ज़ीरो डिग्री पर ये इसको कहीं इन्फिनिटी पे जाके टच करेगा। और माइनस नाइन्टी पे अगर हम देखें तो माइनस नाइन्टी पर जो एक्स है हमारा वो ज़ीरो होता है और वाई हमारा माइनस वन, तो आंसर हमारा आएगा ज़ीरो। इसका मतलब कि जो ओवरऑल आंसर है माइनस नाइन्टी पे वो ज़ीरो है, और इस तरह से हमारा कर्व जो है यहाँ से भी इसी तरह से माइनस वाई एक्सिस को अप्रोच करेगा कि इन्फिनिटी पे टच करने की। और यहाँ से जब हम माइनस पाई बाई टू से माइनस पाई के हवाले से बात करेंगे तो ये हमारा कर्व जो है वो इंक्रीज करेगा, जिस तरह से वहाँ पर इंक्रीज किया माइनस पाई पर जाके कहीं ये मतलब बहुत इन्फिनिटी पे जाके कहीं ये एसएमटोट के तौर पर इधर अगर मैं एक एसएमटोट बना दूं तो ये कहीं इनके दरमियान जो डिस्टेंस ज़ीरो होगा वो कहीं इन्फिनिटी पे जाके होगा, ठीक है। ये लाइन आप स्ट्रेट कर दीजिएगा, इस तरह से ये कर्व हमारा इंक्रीज करता रहेगा। यहाँ पर इसको मैं यहाँ पर इस तरह से बना देता हूँ, ठीक है जी। तो ये था ग्राफ ऑफ कोटेंजेंट थीटा।